Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Mayuri Rani. आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग फिर कुछ नया लेकर आए हैं। आज हम लोग फिर कुछ नया सीखेंगे। आज हम लोग plus six and minus six के कंसेप्ट को क्लियर करेंगे कि अगर हमारे पास फिंगर नहीं रहती है और हमें अगर उसमें प्लस सिक्स करनी है, अगर हमारे पास फिंगर नहीं बचती है और हमें प्लस सिक्स या माइनस सिक्स करनी है तो हम इस कंसेप्ट को कैसे करेंगे, हम अपने फिंगर्स पे इसे कैसे क्लियर करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ओके, तो चलिए 14 प्लस सिक्स, ओके 14 प्लस सिक्स, अब हमारे पास 10 एंड 4, 14 हुई, 10 एंड 4, 14 हुई। 14 में प्लस सिक्स करनी है तो हम कैसे करेंगे, हमारे पास तो फिंगर नहीं बची। तो इस कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए यहाँ देखिए, अगर हमें प्लस सिक्स करनी हो तो क्या करेंगे, 10 प्लस करेंगे एंड माइनस फोर करेंगे। क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को डाउन करेंगे। ओके, फिर से ध्यान दीजिए, प्लस सिक्स करनी हो तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड, हमारा लेफ्ट हैंड साइड ये है ना, तो लेफ्ट हैंड साइड से हम वन फिंगर अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को डाउन करेंगे। ओके, तो चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। 14 plus six, ten plus four, fourteen, fourteen plus six, अब सिक्स के लिए हम हमारे पास तो फिंगर नहीं है, तो हम इस कंडीशन में क्या करेंगे, तो देखिए प्लस टेन यानी कि हम लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को डाउन करेंगे। ओके, फिर से ध्यान दीजिए कि टेन एंड फोर, फोर्टीन हुई, फोर्टीन में हमें प्लस सिक्स करनी है तो लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर हम अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स डाउन करेंगे। तो आंसर क्या हुआ, ten and twenty. Okay, answer will be twenty. Okay, next है हमारा 24 प्लस सिक्स, 24 प्लस सिक्स, टेन, ट्वेंटी, ये हमारा ट्वेंटी हुआ। One two three four, twenty four and twenty four में प्लस सिक्स करनी है। प्लस सिक्स कैसे करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर को अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से ये फोर फिंगर्स को डाउन करेंगे। ओके, लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स डाउन करेंगे। तो answer will be ten, twenty, thirty. Answer हमारा क्या हो गया, थर्टी।
Okay, come to the third question, 24 plus 16, 24 plus 16, 20, 20, 20, 1 2 3 4, 4 हमारा हो गया 24 प्लस 16। अब 16 यहाँ पे हमारा क्या है, टेंस प्लेस में 1 है ना, यानी कि हम पहले 10 प्लस करेंगे, उसके लिए हम 1 फिंगर अप करेंगे, अब प्लस 16, ठीक है ना। अब 16 6 प्लस करनी है, तो 6 के लिए हमारे पास फिंगर नहीं बची ना, तो इस कंडीशन में क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से 1 फिंगर्स को अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से 4 फिंगर्स डाउन करेंगे। Okay, 10 20 30 40, answer will be 40। Okay, next question देखिए 4, 54 प्लस 26, 54 प्लस 26, इसको कैसे करेंगे, ये भी बहुत इजी है। 50, 1 2 3 4 4, 54 प्लस 26, 20, 26 है ना हमारा, तो पहले 20 प्लस करते हैं, 10 20 20, अब 6, 6 के लिए हमारे पास फिंगर नहीं बची ना, आपके पास बची नहीं, किसी के पास नहीं बची, तो क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से 1 फिंगर को अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से 4 फिंगर्स को डाउन करेंगे। आंसर will be 50, 60, 70, 80। Answer क्या हो गया हमारा, 80। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन को देखिए, 64 प्लस 16, 64 प्लस 16, 50, 60, 60, 1 2 3 4, 64 प्लस 16, यहाँ 1 है ना, यानी कि 10 अप करेंगे एंड 6। अब 6 के लिए हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से 1 फिंगर्स को डाउन करेंगे, अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से 4 फिंगर्स को डाउन करेंगे। ओके, फिर से देख लीजिए, 64, 50, 60, 1 2 3 4, 4, 64 प्लस 16, 16, 10 प्लस करनी है, 1 फिंगर अप करनी है। अब मुझे 6 प्लस करनी है, 6 प्लस करने के लिए क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से 1 फिंगर को अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से 4 फिंगर्स को डाउन करेंगे, तो answer will be 50, 60, 70, 80। Answer will be 80। चलिए सिक्स क्वेश्चन देखिए, 74 प्लस 16, 74 प्लस 16, 74 प्लस 16 को क्या कर, कैसे करेंगे, 50, 60, 70, 70, 1 2 3 4, 4, 74 प्लस 16। अब 16 प्लस मुझे करनी है, तो यहाँ से क्या करेंगे, 1 फिंगर 10 प्लस कर लिए, ठीक है ना। अब मुझे क्या करनी है, 6 प्लस करनी है। 6 प्लस क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से 1 फिंगर्स को अप कर लिए एंड राइट हैंड साइड से 4 फिंगर्स को डाउन कर लिए। Answer will be 50, 60, 70, 80, 90। Answer will be 90।
अब यहाँ पे देखिए प्लस सिक्स में हम क्या किए कि लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर्स को अप कर लिए एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को डाउन कर लेते हैं, ठीक है ना। लेफ्ट हैंड साइड से प्लस करनी हो तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से अप करेंगे one finger and right hand side से फोर फिंगर्स को डाउन करेंगे। इसमें हम फोर ही क्यों प्लस करेंगे, फोर ही क्यों डाउन करेंगे सिक्स करने के लिए, क्योंकि अगर हमें टेन करना है, टेन लाना है तो सिक्स में हम कितना प्लस करेंगे कि टेन आएगा, तो सिक्स में अगर हम प्लस फोर करेंगे तब ना टेन आती है। इसलिए हम सिक्स को जब भी प्लस करना हो, अगर हमारे पास फिंगर नहीं बची तो इस कंडीशन में क्या करेंगे, फोर्स को डाउन कर देंगे। ओके, ये थी हमारी एडिशन के कंसेप्ट। अब हम चलिए सब्ट्रैक्शन में देखते हैं कि अगर हमें माइनस सिक्स करनी है और हमारे पास फिंगर नहीं बची तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, चलिए देखते हैं। माइनस सिक्स में क्या करनी है, यहाँ देखिए अपोजिट में हम क्या किए थे, सॉरी एडिशन में क्या किए थे कि प्लस टेन किए थे लेफ्ट हैंड साइड से one finger, left hand side से वन फिंगर हम अप किए थे एंड फोर फिंगर्स को डाउन किए थे राइट हैंड साइड। लेकिन ठीक इसके अपोजिट करनी है सब्ट्रैक्शन में। सब्ट्रैक्शन में क्या करनी है कि लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर्स को डाउन करनी है एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को अप करनी है। ओके, ठीक अपोजिट हो जाएगा। सब्ट्रैक्शन में हमेशा अपोजिट हो जाएगी कि वन टेन माइनस वन करेंगे, मतलब one finger left hand side से डाउन करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को अप कर देंगे। ओके, इट इज क्लियर। चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ट्वेंटी माइनस सिक्स, टेन ट्वेंटी, ये हमारा ट्वेंटी हुआ ना। अब माइनस सिक्स, माइनस सिक्स करनी है तो माइनस सिक्स के लिए हमारे पास यहाँ फिंगर है ही नहीं, कैसे करेंगे? अब माइनस इस तरह तो कर नहीं सकते क्योंकि हमें तो फिंगर से माइनस करनी है ना। तो twenty minus six, six minus करने के लिए क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर्स को डाउन करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को अप करेंगे, ठीक है ना। लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर को डाउन कर देंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को अप कर देंगे। तो आंसर क्या हुआ, ten, one, two, three, four. Answer will be fourteen. Answer will be fourteen. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, thirty minus sixteen, thirty minus sixteen, thirty कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ten, twenty, thirty, thirty and minus sixteen. Minus sixteen के लिए हम क्या करेंगे, पहले हम वन प्लेस, टेंस प्लेस को माइनस करेंगे, टेन ये है ना, यानी कि इधर से वन फिंगर डाउन हो गया, ठीक है। अब हमें माइनस करनी है सिक्स, तो सिक्स माइनस करने के लिए क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर्स को डाउन करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को अप करेंगे। ओके, लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर को डाउन कर देंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स अप कर देंगे। तो answer ten, one, two, three, four, answer will be fourteen.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 40 माइनस 26, 40 माइनस 26, 40 कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? 10, 20, 30, 40, 40 माइनस 26। अब 26 है तो पहले हम टेंस प्लेस को माइनस कर लेते हैं। 20, 20 के लिए हम क्या क्या हमेशा सब्ट्रैक्ट हम इस साइड से करेंगे, ठीक है ना। 10, 20, 20 माइनस कर दिए। अब हमें 6 माइनस करनी है, तो 6 के लिए हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से इधर से 1 फिंगर डाउन कर दिए एंड राइट हैंड साइड से 4 फिंगर्स अप कर दिए, तो आंसर will be 14। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 65 माइनस 56, 65 माइनस 56, 50, 60, ये हमारा 60 हुआ ना, एंड 5, 65 माइनस 56, तो सबसे पहले हम टेंस प्लेस को माइनस करते हैं 50, यहाँ से 50 हमारा ये रिप्रेजेंट करता है तो इसको हम डाउन कर दिए, एंड 6, अब फिर हमें 6 माइनस करनी है, कैसे करेंगे? 6 करने के लिए यहाँ से 10 फिंगर्स लेफ्ट हैंड साइड से 10 fingers down and right hand side से 4 फिंगर्स अप, तो आंसर क्या हुआ? 5 6 7 8 9, answer will be 9। Okay, next come to the next question, 70 minus 6, 70 minus 6, 70 कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? 50 60 70 हुआ ना 70। अब 70 माइनस 6 करनी है तो 6 के लिए हम क्या करेंगे, सेम रूल फॉलो करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से 1 फिंगर को डाउन कर देंगे, very good, and right hand side से 4 फिंगर्स अप कर देंगे, answer will be 50 60 1 2 3 4, answer will be 64। Next है हमारा लास्ट क्वेश्चन देखिए, 90 माइनस 36, 90 माइनस 36, 50 60 70 80 90, ये हमारा 90 हुआ ना। फिर से हम लोग काउंट कर लेते हैं, 50 60 70 80 90, 90 माइनस 36, तो पहले हम टेंस प्लेस को माइनस कर ले, 30, 30 के लिए इधर से माइनस करेंगे ना, 10 20 30, यानी कि 3 फिंगर्स डाउन कर लिए। अब हमें क्या करना है, 6 प्लस करनी है। 6 प्लस करने के लिए क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से 1 finger down and right hand side से 4 फिंगर्स अप। यस, क्या करना है, लेफ्ट हैंड साइड से 1 finger down and right hand side से 4 फिंगर अप। तो आंसर क्या हुआ, काउंट कीजिए, 50 1 2 3 4, आंसर will be 54।
ओके, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। हमेशा ये ध्यान में रखिएगा कि अगर जब भी हमें प्लस सिक्स करनी है और माइनस सिक्स करनी है तो प्लस सिक्स के लिए लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर अप करेंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को डाउन कर देंगे। लेकिन अगर हमें माइनस सिक्स करनी है तो लेफ्ट हैंड साइड से वन फिंगर डाउन कर देंगे एंड राइट हैंड साइड से फोर फिंगर्स को अप कर देंगे। ओके, तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम सबसे अच्छा finger abacus की सबसे अच्छे कंसेप्ट को लाने वाले हैं, फाइव का कंसेप्ट। इससे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो हमारे फिंगर्स पे कैलकुलेट नहीं हो पाती, तो अगर हम वो फाइव का कंसेप्ट करेंगे तो हमें जो भी क्वेश्चंस में डाउट है वो भी अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो प्लीज़ मेरा नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा और हाँ, जितने भी प्रीवियस वीडियो है उन्हें देखकर प्रैक्टिस जरूर कीजिए, ठीक है ना। प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, बिना प्रैक्टिस के कुछ नहीं होगा। तो प्लीज़ प्रैक्टिस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब बच्चों में सब जगह इसे शेयर कीजिए ताकि सभी कोई फिंगर्स से कैलकुलेट करना ईजिली सीखे। Okay, so thank you very much and please like करना ना भूलें।